हलो नमस्कार सभी मेरे प्यारे भाई बहनों को मैं विवेक पांडे श्वागत और अभिनंदन करता हूं आप सभी प्यारे भाई बहनों का अग्रिकल्चर डिपार्टमेंट में आप लोगों की जो भरतिया प्रस्तावित हैं मार्च के अंतिम शप्ता हमें आने हे तू जिसक जो एग्रिकल्चर सहायक के पदों पर जो रिक्तिया हैं जिस पर आप लोग भरती के लिए तयार हैं जिस पर आप तयारी कर रहे हैं अपनी पूरी ताकत जोक रहे हैं इसमें आप लोगों को सेलवस को लेकर के जो दुबिदा है डीटेल सेलवस मैं आपको बताने जा रहा देखिए जो आपका प्रस्तावित रिजल्ट है अगर प्रस्तावित जो आपका सेलेवस है योजना है उसमें अगर अधीनस्त क्रिशी सेवा वर्ग तीन यानि कि ग्रूप C की एक नौकरी होती है इसके अंतरगत आप देखेंगे तो इसका जो सेलेवस दिखाया जाता है इस क्लब की आपको विज्ञान और गडित दोनों पढ़ना है और गडित में भी पूरी गडित नहीं पढ़ना गडित में भी आपको केवल अंक गडित तक पढ़ना है केवल अंक गडित पर आपकी पकड़ अच्छी होनी चाहिए केवल अरिथमेटिक आपको पढ़ना है और स सह सववांगया द्यान रखिये गा प्धते एगाए तो द् newspapers हो गई और आपको पता दूं कि यहाँ पर दो घंटे आपकी परिक्षा होई थी और 200 प्रश्ण करना मतलब आप समझ रहे हैं कि अगर मत्वद समयन निर्धारा की प्रशनों के उत्तर मिल जाएंगे बिना मतलब का इधर दोड़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगे आप सुनिये समझिये तो ध्यान से कहा क्या रहे हैं कि 200 प्रशन है गुरू और 200 प्रशनों की यदि बात करें और 120 मिनट है दोस्त आपके पास गौर से सुनियेगा 120 मिनट है 200 प्रशन है आप अगर देखें और गड़ित लगाएं तो एक मिनट से भी कम में आपको एक प्रशन को हल कर लेना चाहिए समय कहां बच सकता है इस सामान नहीं हिंदी में आप जितना समय बचाना चाहें बचा लें सामान निज्यान में जितना समय बचाना चाहें बचा लें विज्यान के प्रशनों को यदि देखें और वो Calculative Mathematical Type अगर Question नहीं है विज्यान के यानि कि numerical में question नहीं पूछे गए है numerical value में तो आप रेटे रेटाई प्रशनों का तो सीधा जबाब दे सकते हैं वहाँ पर समय बचा लें और उस पूरे समय को आप reasoning और maths को दे दें क्योंकि एक scoring topic होता है जगर बच्चे का गड़ित अच्छा है mathematics weak नहीं है और बच्चा reasoning पर अच्छी पकड़ बना के गया है तो परिक्षा जरूर निकाल लेता है ऐसा हमने अपने अनुभव में देखा है लगातार निरंतर सिक्षण में हमने इस चीच को महसूस किया है निगेटिव मार्किंग की अगर बात करें तो आप देख लीजेगा कि निगेटिव मार्किंग 2018 में जो है उसका कुल 50 प्रतिशत यानि की वन हाफ जो है लगबग यानि की दो गलत उत्तरों पर एक सही उत्तर को ले लिया जाएगा आप सही सही करते चले जा रहे हैं आपने दो तुक्के मार दिये तो एक सही वाला भी चला गया यानि एक सही पर दो गलत आपका लैप्स होता था सीधे तीन चले जाते थे एक साथ लेकिन एक योजना यही से मैं बता दू कि 2018 में ऐसा था 2023 में क्या हो सकता है कि 2023 पर जब हम बात करेंगे तो 2023 में क्या परिवर्तन आ रहा है गुरू तो देखिए परिवर्तन को समझिए जरासा जब 2018 से 2023 को compare करते हैं तो यहाँ पर जो negative marking है वो one fourth negative marking होगी वो one fourth negative marking की जाएगी इस से जादा negative marking नहीं होगी यानि चार तुक्के पर चार गल्तियों पर तुक्के पर न कहिए कभी कभी तुक्के सही भी निकलते हैं तो चार गल्तियों पर एक सही आपका काट लिया जाएगा यह परिवर्तन एक समझ में आया और देखते चलो गुरू सब समझा देंगे आज के क्लास में हम देखो अब सामान्य बुद्धी परिक्षण में गुरू पढ़ना क्या क्या है ए समझ लीजे मतलब पाठिकरम में क्या क्या पढ़ है सामान्य बुद्धी परिक्षण में तो आप युक्ति संगत और आलोचनात्मक और विशलेशनात्मक योग्यता आप में होनी चाहिए कथन तर्क, कथन निश्कर्ष, नमबर सिरीज हो गया, आकृतियों से अंक निकालना, आकृतियों की संख्या देख करके बताना, इस तरह के प्रशन मानसिक योग्यता पर प्रशन, ऐसे प्रशन जिसमें अब भ्यर्थी के परिडाम परक, अभिक्षमता की परक हो सके, ऐसे प्रशन आपके परिक्षा में पूछेंगे शांकी की अभिशलेशन, यानि की ग्राफ और डियाग्राम संबंदी प्रशन, जैसे आप देखते होंगे, ऐसा कुछ बना के दे दिया, अब इन तीनों में से कुछ पूछेगा, जैसे माल लीजे, गड़ित में, रिजनिंग में, और हिंदी में, प्राप्तांकों की संक्य कुछ ऐसे करके सवाल जो पूछे जाते, वो सब आपसे पूछे जाएंगे, तो सामान ज्यान संबंदी प्रडाम आपसे पूछे जाएंगे, निशकर्स निकालने की छमता आप में होनी चाहिए, यानि कि कुल रिजनिंग आपको गुरू यहाँ पर सीधी सीधी बात है, प परिक्षा के प्रशन पत्रों को लगाया, यूपी ट्रिपल सी के पुराने सारे प्रशन पत्र लगा डाले, सेलेक्शन कोई रोक नहीं सकता, 100% आपका काम हो जाएगा, लेकिन इतना करना पड़ेगा, सुनने में कितना अच्छा लग रहा होगा, लेकिन जब इसे को तबी इसका फायदा होगा, अन्य था, फायदा नहीं होगा, अब गुरू आजाओ, दूसरे वाले पे, दूसरा वाला कहता है, कि सामानने ज्ञान में क्या-क्या पढ़े, तो सामानने ज्ञान अपने में ही कहने के लिए ही सामानने है, वास्तों में थूछी पूल्ड उत्तर प्रदेश पर आधारित विशिष्ट प्रस्ने सिक्षा यानिक यूपी स्पेसल भी आपको पढ़के जाना पड़ेगा अच्छी जानकारी होनी चाहिए मौसा, मिट्टी, इन सब के बारे में अच्छी जानकारी होनी चाहिए, फसलों के बारे में अच्छी जानकारी होनी चाहिए, रभी, खरीब, ये सब सारी फसलों के बारे में अच्छी जानकारी होनी चाहिए, संस्कृती के बिशय में, कृषी के बिशय में, जनसंख्या के ब इधायों का आपको ठीक ठाक जानकारी होना चाहिए क्योंकि यहां से आपके प्रश्ण पूछेंगे AGTA में गुरू आपको मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है और बहुत शांदार तरीके समझाया है क्या आपका कारेभार क्या होगा आयू क्या होगी योग्यता क्या होगी मतलब जबर जस्त पद होता है दोस्त आप आराम से अपने परिवार के लिए भी समय दे सकते हैं स्वयम और आगे पढ़के कोई और बड़ी परिक्षा निकालना चाहते हैं उसके लिए भी समय दे सकते हैं बस आपको मन लगा करके इसमें एक बार लगना है और अच्छी सेलरी अच्छे बेतन मान के साथ इन सब पर भी हमारी एक वीडियो है उसको भी देख लीजेगा ठीक किता नयत्रित महिलाओं का सशक्ति करन महिला सशक्ति करन पर आजकर ठीक ठाक प्रशन पूछे जा रहे हैं इसके विशय में कभी अगबारों में यह कुछ निकला करें तो पलते रहा करिए सब यहीं नहीं अन्य यूपी ट्रिपल सी की परिक्षा यूपी प्रिक्षाओं म अधिक राजनैतिक पक्षियों की सामान्य जानकारी है वो सब भारत और बिश्यों के भूगोल के भिशय में भारत और बिश्यों के भौतिक सामाजिक और आर्थिक भूगोल के भिशय में आपको जानकारी होनी चाहिए इसके लिए भी हमारे आखक्षाएं चल रहे हैं अक्षाएं ले रहे हैं लगातार भारत का भूगोल पढ़िए देश की बहुतिक सामाजिक आर्थी है आर्थिक इसको मैं ज़रा साइड कर दू ताकि आपको अच्छे बता पहुंचीजे है आर्थिक भूगोल से सम्मंदित प्रशन आपसे पूछे जाएंगे बिश्व भू जोईन करके इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं प्रिंट चाहें तो निकल वाली जे कितना परिवर्तन होगा सब बताता हूं परिशान काय हो रहा हो गुरू बस बने रहो अराम से सुनते रहो सीखते रहो अब देखो भारती राजनीती एवं सासन के भी से में पूछा जाए पुदाइक विकास से जितनी वे राजनितिक प्रडाली है उससे संबंदित सारे प्रशनाप से तंतर पूछे जाएंगे इसके लिए भी हमारे हादर्णी जोती में हैं उनसे आप क्लास ले सकते हैं ठीक है और बहुत ही शांदार आप लोगों के लिए में पढ़ा रही है बीके सुकला सर पढ़ा रहे हैं पॉलिटी के लिए दोनों लोग दो बड़े बिद्वानों के बीच में आप लोग खड़े होकर क्या आराम से पढ़ सकते हैं भारतिय अर्थवेवस्ता एकोनोमिक के लिए क्लास चल रही है सामाजिक विकास गांधी विचारधारा पे प् वही लेखन और लेखा शास्त्र से संबंदित सवाल आपसे पूछे जाएंगे इस पर प्रशनाप करने के लिए तयार रहेगा कक्षा में पेड़ बैच में ये सारी चीज़े हमारे हां कराई जा रही है इसको भी पेड़ बैच को कैसे जॉइन करना है आंत में बता दिया जाएगा आपको राष्ट्य और अंतराष्ट्य महत्यों की सामाई घटनाए इसमें खेल कूत के प्रशन सम्मिलित होंगे मतलब की करेंट से संबंदित एकॉनमी का आपसे पूछी जाएगी देखिए करेंट को बिलकुल नहीं चोड़ना है अधरणी रभी सर इसके लिए खाय लेते रहते हैं बीच बीच में तो तीन महीने का करेंट अब महीने महीने भर का करेंट जो फाले एकजाम के पहले आपको complete yearly करेंट says महीने का करेंट जो कराया जाता है और इतिहास रहा आप देखिए Target on का लगातार यह पूरा विश्वास भिद्यार्थी जो करते हैं प्रसिक्षित और दक्ष सिक्षकों के साथ जुड़ करके आप स्वयम को प्रसिक्षित करते हैं और आपका ये प्रसिक्षण आपको चयन दिलाता है बस इतनी सी बात है और कोई बात नहीं इसलिए आप बेहतर पाते हैं हमारे यहां चलिए तो भारती क्रिशी बारत की देख तो इसमें आप जो पढ़े हैं वह को औस recert में ब करता है ah मैं जानकारी की नागे बढ़ंगा तो अगले तथे पर चलता हूँ तो आप से सामानि विज्ञान और अंकगरित में कैसे कैसे प्रशन पूछे जाएंगे तो विज्ञान में देखे जियो विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान यानि बायो भी पूछेंगे, केमिस्ट्री भी पूछेंगे, गुरू फिजिक्स भी पूछेंगे और तीनों से सवाल आएगा तीनों पढ़ना है सेलवस अच्छा खासा है अगर सोचोगे कि खुद से कलाकारी कर ले जाए तो थोड़ा कठिन है हाँ इधार उदर के चक्कर में पढ़के समय नष्ट करोगे अत्यंत कठिन है यदि आप मेहनत करने वाले विद्ध्यारती है सचमुच सफल होना चाहते हैं तो आपकी सफलता हमारी जिनमेदारी है हम मेहनत कर रहे हैं आपके साथ आप मेहनत करिये हमारे साथ आईए देखिए इनसे जो दैनिक अनुभाव और प्रेक्षण से संबंदित विश्यों के साथ जो विज्ञान के सामान्य परोबोध और जानकारी परादारित प्रश्ण होंगे उनकी ऐसी किसी भी सुसिक्षित ब्यक्ति से अप एक्षा की जा सकती है जिन से विज्ञानिक विश्यों का विशेश अध्यन नहीं किया हो और भारत के विकास में विज्ञान और प्रद्योगी की भूमिका संतुलित आहार, कैलोरी डिस्टिब्यूशन, प्रोटीन, बिटमिन, डाइरिया, बिटमिन की कमी से होने वाली बिमारी आएंइमिया, बिभिन भिमारी ओसे भोजपदार्थ का जो महत्त्त है टीकाकरण का जो महत्त है जो जल चक्र है, जो जल शुरोत के प्रकार है पेजल है, गुढ़वत्ता कैसी है, कितना होना चाहिए मानक, कितना होना चाहिए श्वक्ष जलक इसको कह सकते हैं इसका जो मानक है एक्यूप्रेशर है ना एक्यूफर और एलेक्ट्रो मेगनेटिक रेजिस्टिविटी सरवेक्षण आदी से सम्बंदित प्रशन पूछे जाएंगे और इन सब को बारी-बारी से आपको पढ़ना चाहिए सेल्फ स्टेडी कर रहे हैं तो भी इन चोटे-चोटे पॉइंट्स को गूगल करके उसकी अनायतिक जानकारियों को दरकिनार करके पुस्तक की सहायता लेकर के हमारी यूट्यूब की कख्षाओं की सहायता लेकर के हमारे अनिपेड बैचेस की सहायता लेकर के हमारे courses के अंतरगत जो materials आपको दिया जाते हैं टेली ग्राम पर उसकी सहायता लेकर के प्रशन पत्रों की एक ब्रहाद स्रंकल आपको दी जाती है उसकी सहायता लेकर के आप इसका लाब उठा सकते हैं साथ ही जो प्रारंबिक गडित में high school इस्तर के प्रशन है वहाँ से आपको जानकली जाती कहने को तो एक high school इस्तर लिखा है परंतो प्रशनों का इस्तर ठीक ठाक होता है ठीक इस्तर पर प्रशन बनते हैं इसमें अंकगडित, बीजगडित, रेखागडित इन सब से प्रशन होंगे देखिए जब डीटेल में आते हैं तो सब दे देता है अब वहाँ क्या लिखा था केवल बिजगडित और अंकगडित का अध्यन करना है और इधर आईए तो बीजगडित भी कह दिया है और रेखागडित भी कह दिया है जब आप 2023 का पेपर दे रहे होंगे तो complete maths पढ़के जाना पढ़ेगा जब एजी टीए complete आप पढ़के selection लेने के लिए अगर आप निकले हैं न तो 2023 का जो mathematics से ठीक इस तरका होगा बिज्यार इस तरी होगा ठीक है इसके आधार पर पढ़ना पढ़ेगा अब आईए मैं अपने topic पर आता हूं अब मैं आपको बता द ही बला हो आप निश्यत ही कुछ अच्छा करें तो देखिए इसमें आपठित गद्यान साब से पूछा जाएगा संच्छेपन पूछा जाएगा उसका पहले बचपन में जब आपक्षा छे साथ आठ में थे तो आप जब परिक्षा देने जाते थे तो वहां पर एक पूर का उत्तर उसमें से खोच करके देते रहे होंगे ठीक कह रहा हूं मैं ऐसा ही होता था तो इस तरह का उत्तर आपको यहां पर देना होता है लेकिन उसी का एक अपडेटेड वर्जन होता है सवालों में अपडेटेड वर्जन मतलब कैसे वह तो बचपन था बीत गया सारे उ इसमें क्या करना है ना कि आपको इसमें ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे कि जो जिसका सीधा उत्तर वहां से नहीं मिलेगा उस गद्यांस के तरक के आधार पर आपको ठीक उत्तर करने के लिए बिकसित होना पड़ेगा प्रैक्टिस वैक्टिस करनी पड़ेगी तो हम क्य है ना कि इसके लिए प्रैक्टिस करवाते हैं पेड़ बैच में इसकी विवस्था की गई है इसकी पूरी अलग से क्लास लूँगा जिसके माध्यम से विद्यार्थियों को संक्षेपन गध्य में सीर्शक को ग्यात करना इत्यादिस सभी चीज़ों को मैं सिखाऊंगा जि अलाकाट प्रति हो गिता है यह समझ लीजे और पिरोजगारी के दोर में 2013 में परिक्षा हुई फिर 18 में हुई सोची कितने कितने सालों का गयाप फिर 23 में होने जा रही है 18 से 23 के बीच में ही अगर आप गैप को गिन लीजे तो 19, 20, 21, 22 कुल 4, 4, 4 सालों का गैप है आपके पास क्या आप हर पाच-पास साल तयारी करके AGTA बनने निकलेंगे क्या नहीं न एक ही बार में सेलेक्षन ले लेंगे कि नहीं अगली बार भरती कब आएगी भगवान जाने अभी है गरीब की थाली में पुलाव आ गया है देखो जाकर पता करो चुनाव आ गया है तो ठीक उसी तरह अप चुनाव आ गया है गुरू अब जरूर तुमारी भरती निश्चित हो गया वैसे भी आदरणी सुप्रीम कोट ने इसके कुल 2013 के 900 पदों को निर्धारित करने के लिए उन्होंने नियमित तोर पर कहा है कि इनको बिना पेट के ही इन 900 विध्यारतियों को परिक्षा देने के अनुमती दी जाए जिससे कि आगे बढ़ सके ठीक है तो आपको अपनी तयारी बहुत शुद्रन रखनी है और हाँ जो नव प्रतिशत या उससे ठीक प्रसेंटाइल है तो वहाँ पर आपको मेहनत करनी पड़ेगी अब आगे देखिए साथ ही शाषकी अर्ध शाषकी वयक्तिक और व्यवसाइक समस्याओं के निराकरण से संबंधित संबोधित पत्र कार्यालय आदेश अधी सूचना और परिपत्र संबंधी पत्र आपको लिखने होंगे यानि आना चाहिए प्रश्ण पूछ लिया जाएगा जैसे आपसे पूछ लिया जाएगा कि आपके इलाके में सरकारी लाइब्रेरी खुलवाने हेत्व आप किसको पत्र लिखेंगे और कैसे संबोधित करेंगे उसको उसमें अपना नाम कैसे लिखेंगे दिनांग किस इस्थान पर रखेंगे इत्यादी बहुतेरी तरीके के प्रश्ण यहां पर पूछे जाएंगे फिर हम लोग वर्णों के विशय में, ध्वनी विचारों के विशय में, उच्चारण के विशय में, लेखन, स्वर, बेंजन, मात्रा पहचान और प्रियोग के विशय में और ध्वनियों का वर्गी करण इत्यादी आपको आना चाहिए इससे सम्मंदित ठीक प्रशन आपसे पूछा जाएगा यानि वर्ड और ध्वनी विचार के बारे में उच्चारन के बारे में लेखन, स्वर, बेंजन ये सब कक्षा में मैंने पढ़ाया है यूटूब पर ही पढ़ाया है आप जाकर के डैमो देख लिजे ले लिजे आपको चीजें समझ में आ जाएंगी हम लोग शब्द रचना पढ़ेंगे जिसमें संधी, संधी बिक्षेद, समास, उपशर्ग, प्रत्य इन सब का अध्यन करेंगे यहां से बहुत सारे शंधी बगरे तो इस तरह करा देंगे कि दोस्त आपको कभी दुबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पढ़ेंगी यकीन मानिए अगर कभी दुबारा पढ़ने की जरूरत पढ़ जाए तो बता दीजेगा इस तरह से आप पढ़ेंगे ना आप पेड़ बैच की विद्ध्यारतियों से पूछ लीजे इस तरह से पूरी की पूरी शंदी पढ़ाई जाएगी दोस्त पूरी की पूरी है देखने की जुरूष नहीं पढ़ेंगे शब्ध्रकारोन को देखेंगे तट्शं अर्द तट्वच जो ना पूर्ण रूपन अ तद्धवम के लिए पढ़ेंगे हम लोग तद्भाव को पढ़ेंगे देसद शब्द बिदेसी शब्द सब्सक्रण करेंगे बिदेसी देखो गमभीर समस्या थोड़ी है यह देखो गुरु यह एक विकारी शब्द होता है और एक विकारी प्रकार का शब्द होता है हैं जी विकारी क्या होता है और आविकारी क्या होता है तो विकारी हम ऐसे शब्दों को कहते हैं जिन पर लिंग वचन कारक और काल का प्रभाव पढ़ता है गुरू क्या लिंग वचन कारक और काल का प्रभाव पढ़ता है लिंग वचन कारक और काल का प्रभाव पढ़े तो उसे विकारी की संग्या दी जाती अगर प्रभाव पढ़े तो ना पढ़े तो तो जिन पर लिंग वचन कारक काल का प्रभाव नहीं पढ़ता जिन पर लिंग वचन कारक और काल का प्रभाव नहीं पढ़ता काल का प्रभाव नहीं पड़ता लिंग वचन कारक और काल का प्रभाव नहीं पड़ता तो उसको हम क्या कहते हैं दोस्त आविकारी शब्द की संग्या देते हैं अगर प्रभाव पड़े तो विकारी किन पर किन पर प्रभाव पड़ता है तो संग्या पर हम प्रभाव मानते है और किस पर मानते हैं सर्वनाम पर हम इसका प्रभाव मानते हैं और किस पर मानते हैं क्रिया पर इसका प्रभाव मानते हैं विशेशन पर हम इसका प्रभाव मानते हैं और जो शब्द संग्या की विशेश्टा बताता है उसी को हम विशेश्टा की संग्या देते हैं यह सब प्लाओंगा मैं कक्षा में आपको बहुत डीटेल में जो शर्वनाम की विशेष्टा बताते हैं वही गुरु हमारे शार्वनामिक विशेष्ण कहलाते हैं उन्हीं को हम लोग शार्वनामिक विशेष्ण की संग्या दे देते हैं जो क्रिया की विशेष्टा बताते हैं दोस उसी को प्राविशेशन कह देते हैं, इस तरह से हम लोग इसका पूरा का पूरा अध्यन करेंगे, आविकारी का अध्यन करेंगे, आविकारी में भी चार होते हैं, जैसे कि मैं बता दूँ आविकारी शब्दों के अंतरगत कौन कोन आता है, तो आविकारी के बारे में भी ज समुच्य बोधक समुच्य बोधक संबंद बोधक संबंद बोधक क्रिया विसेशन समुच्य बोधक संबंद बोधक बिश्मय बोधक इनको आप चार मान करके चलिए यह आपका बिश्मय बोधक है यह आपके चार के चारों क्या है प्यारे विद्यार्थियों तो आपने लिए जा रहे हैं इस प्रकार से हम इनका अध्यन करते हुए डीटेल में चलेंगे तो आएए अब आगे देखते हैं कि और क्या पढ़ना है दोस्त हमें और हमको पढ़ना है शब्रचना शब्द प्रकार जिसमें तत्षम अर्द तत्षम देशज विदेशज सब पढ़ते यही तो बताया भी इन सब का अध्यन करेंगे शब्द यूगमों के अर्ठ भेदोंका अध्यन करेंगे और शम्शुरुति भिन्न अर्थक शब्द हम लोग पढ़ेंगे मतलब वे शब्द शम्शुरुती का मतलब होता है सम मतलब सुनने में समान सम्शुरुती शुरुती मतलब सुनना सम मतलब समान तो शुनने में समान लगने वाले शब्द परंत उनका अर्थ कैसा भिन भिन उनको शम्शृति भिन नार्थक की संग्या दी जाती है उनका अध्यनम लोग करेंगे डीटेल में करेंगे और समानार्थी शब्दों का विवेक आपको होना चाहिए जानकारी होनी चाहिए उपयुक्त शब्द चयन यानि की संबंद वाची शब्दावली शब्द कौन सा शुद्ध है तो आप बताएंगे कि यह वाला शुद्ध है ऐसे प्रशनाप से पूछे जाएंगे और ब्याकरणिक कोटियां जैसे परशर्ग लिंग वचन काल बृत्ति पक्ष और वाच देखिए कुछ चीजें तो आपको पुस्टकों में भी ठीक रूप से बली रूप से नहीं मिलती हैं जैसे मैं आपको बताओं परशर्गों का ठीक अध्यन होगा हमारे यहां बृतियां में ठीक से पढ़ाओंगा पक्षों के बारे में डीटेल में अध्यन करेंगे खुब बढ़िया से वाच्चे पढ़ेंगे कर्त्रे वाच्चे कर्मवाच्चे बहाओंगा वाच्चे पढ़ी में अध्यन करेंगे अर्थ वाक्यांशों को खूब अच्छे से पढ़ेंगे क्योंकि यहां से प्रश्ण परिक्षा में अच्छे इस तरह का पूछा जाता है तो जानकारी होना अनिवार है साथ ही साथ उत्तर प्रदेश की जो मुख्य बोलियां है हिंदी भासा के प्रियोग में होने वाली अशुद्या है उसका अध्यान करेंगे हिंदी में से अंग्रेजी और अंग्रेजी से हिंदी में अनुबात के कुछ चीजें आपको पढ़नी होंगी यहां पर इस तरह के प्रश्ण यूपी ट्रिपल सी आजकल पूछ रहे हैं हिंदी भाशा और भासा साहित्य का सामान ने ज्यान आप से पूछा जाएगा देख अगर अगर हमारे क कषा में admission लेना चाते हैं प्रवेश लेना चाते हैं तो उसके लिए यह रहा तरीका कि इस तरीके से आप प्रवेश के लिए अपने आपको तयार कर सकते हैं यहां पर आप AGTA entry लिएख करके भेश दीजिए हमारे counsellers से बात कर लिजिए और अपना admissions सुन आपका सवाल जो भी होगा हम उसको जबाब देने के लिए तैयार हैं हम जरूर रिप्लाई करेंगे जैहिंद